तो हाँ जी, क्या हाल चाल। तो भाई xiaomi ready है अपने 14T series के अंदर एक और नया स्मार्टफोन लॉन्च करने के लिए। पूरे दो स्मार्टफोन है, पहला है xiaomi 14T और एक है xiaomi 14t Pro। आज के इस वीडियो में कवर करने वाला हूं xiaomi 14T के बारे में, क्या माल मसाला है भाई साहब, सब कुछ डिटेल सामने आ चुकी है, क्या खास होगी और क्या ये इंडिया में यानी कि भारत में लॉन्च होगी। देखिए चांसेस तो बहुत ही कम नजर आ रही है कि ये अपने यहां भारत में लॉन्च हो सकती है। अभी कुछ अपडेट तो नहीं है, शायद हो सकती है, कुछ पता चल रहा है कि ये शायद इसका रीब्रांड होके कोई कंपनी है, रेडमी ही है, हो सकती लॉन्च कर दे या xiaomi ही कुछ लॉन्च कर सकती है। अभी कुछ मतलब क्या बोलते हैं, डाउट है अभी यहां पर, तो अभी थोड़ा सा समय दीजिए, टाइम दीजिए, कुछ पता चलेगा मैं आपको अपडेट करूंगा। लेकिन चलिए जान लेते हैं कि यदि लॉन्च हो भी गया तो माल मसाला क्या होने वाला है, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। जबरदस्त स्मार्टफोन होने वाली है। पहले तो इसी मतलब कहा जाए कि इसी साल अपने यहाँ चाइना में लॉन्च करेगी। तो चलिए जानते हैं xiaomi 14T के बारे में, क्या खास होने वाली है, क्या माल मसाला होगा, सब बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि आज के विनर कौन है, वो भी बताने वाला हूँ। आज संडे है भाई साहब, तो बनता तो है विनर का नाम अनाउंस करने वाला हूं। तो चलिए खैर, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अनूप, आप देख रहे हैं खुद का टेक चैनल Techno Anoop, क्योंकि आप हैं तभी तो मैं हूं। तो हाँ जी, चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं भाई साहब xiaomi 14T इस बार क्या कमाल करने वाली है। चलिए बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी से। तो हाँ जी, बिल्ड क्वालिटी की बात करें ना तो जबरदस्त बिल्ड क्वालिटी होने वाली है। पूरा ग्लास बिल्ड होगा, जी हाँ, ग्लास का बैक होगा, एल्युमिनियम फ्रेम ग्लास फ्रंट देखने को मिलने वाली है। लेकिन जबरदस्त है भाई साहब। रही बात कि फ्रंट में किस चीज की प्रोटेक्शन होगी, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस बताए जा रहे हैं कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल सकती है। बट फोन का वेट बताया जा रहा है समवेयर अराउंड 195 ग्राम, थिकनेस 7.8 mm, साथ ही IP68 की रेटिंग देखने को मिलेगी। धूल और पानी दोनों से ही फोन को प्रोटेक्ट करने वाली दमदार बिल्ड क्वालिटी होने वाली है। अब सवाल है कि दिखने में कैसा होने वाला है, चलिए बात करते हैं डिजाइन की। दोस्तों डिजाइन की बात करें, डिजाइन तो ऑफिशियली सामने नहीं आई है, but according to leaks rumours बताया जा रहा है कुछ वैसा हो सकता है। अपने स्क्रीन में देख सकते हैं, बैक साइड रखेंगे, टॉप पर स्क्वायर शेप में ट्रिपल कैमरा की हाउसिंग होगी, साथ ही आपको LED flash मिल जाएगी। उसी के नीचे आप देखेंगे मतलब कैमरा के हाउसिंग में ही आपको लाइका की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। साथ साथ आपको नीचे xiaomi की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। फ्रंट साइड की बात करें, सेंटर पंच होल के साथ आपको माइक्रो कर्व डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, यानी कि भाई साहब फ्लैट डिस्प्ले होगा, हल्का सा माइक्रो चार कॉर्नर देखने को मिलेगा, यानी कि जो हल्का कर्व्ड भी देखने को मिल जाता है, फ्लैट भी मिल जाता है। देखने में थोड़ा सा मतलब फ्लेक्सिबल स्मार्टफोन जैसा लगता है। 90% के आसपास बॉडी टू रेशियो यानी वेजल चीन 25 होगी। कलर्स की बात करें, तीन कलर्स कंफर्म है, पहला है ब्लैक, ब्लू और एक होगा ग्रे कलर। तीनों ही कलर्स कंफर्म है। आगे बस सब टाइटेनियम लगा लेना वर्ड, बस यही होने वाला है। अब सवाल है कि भाई साहब कंटेंट कंज्यूम करने के डिस्प्ले क्वालिटी कैसी होने वाली है, चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की। दोस्तों डिस्प्ले की बात करें, जबरदस्त डिस्प्ले क्वालिटी होने वाली है, लार्ज डिस्प्ले है, कंटेंट कंज्यूम करने में मजा आने वाला है। यहां मिलेगा 6.67 इंच की 1.5 के 12 बिट का एमोलेड पैनल, 2712 × 1220 पिक्सल की स्क्रीन रेजोल्यूशन, 20 का स्पेक रेशियो, 446 ppi की पिक्सल डेंसिटी, 4000 nits की पीक ब्राइटनेस, 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट, 480 हर्ट्ज की touch sampling rate, HDR10+ Widevine L1, Dolby Vision support भाई साहब शानदार है, कहीं से कोई कमी नहीं है। 1.5K का है, 12 बिट्स के है, कलर्स आपको अच्छे मिलने वाले हैं। HDR10+ Widevine L1 Dolby Vision content consume करेंगे, लिटरली मजा आने वाला है। आप HDR content रगड़ के देख सकते हैं। Amazon और YouTube side Netflix पर सपोर्ट देखने को मिल जाए, यहाँ बताया जा रहा है। ब्राइटनेस जबरदस्त है, इंडोर आउटडोर की विजिबिलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। Refresh rate, touch sampling rate combination शानदार है, यानी कि सोशल मीडिया पेज स्क्रॉल करें, गेमिंग भी करने में स्मूथनेस भी नजर आने वाली है। अब सवाल है बाकी सब कुछ तो सही है भाई, गेमिंग भी कर लेंगे बता रहे हैं, तो उसके लिए दिमाग कौन सा यूज किया गया, यानी कि प्रोसेसर कौन सा यूज किया गया। चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस की। दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो यह भी कंफर्म हो चुकी है, इस स्मार्टफोन को शक्ति देगी मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा प्रोसेसर। अब भाई साहब ये अल्ट्रा प्लस ये सब ना चोचले हैं मीडियाटेक के, ये एक एडवर्टीजमेंट करने का तरीका है, तो वही थोड़ा सा क्लॉक स्पीड को ऊपर नीचे कर दिया जाता है। ये आपको देखने को मिलेगा 4 नैनोमीटर के फैब्रिकेशन पर, जहां पर आपको हीटिंग काफी कम देखने को मिलता है। थर्मल मैनेजमेंट का सपोर्ट भी अच्छा खासा यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। वेपर चैम्बर कूलिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा xiaomi की तरफ से। वैसे भी xiaomi वाले इसको ऑप्टिमाइज अच्छा करें, प्रोसेसर का जो ऑप्टिमाइजेशन होती है ना xiaomi की तरफ से अच्छा किया जाता है, ताकि आपको कैमरा भी जबरदस्त मिल सकते हैं। मिलेंगे बताएंगे आपको। चलिए जानते हैं कि कितना पावरफुल है ये प्रोसेसर। बात करते हैं रॉ सीपीयू की बात। यहां मिलेगा 4 Cortex A715 जो कि 3.35 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक किया गया, 4 Cortex A510 जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक किया गया। परफॉर्मेंस तो भाई साहब जबरदस्त है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से 60 FPS तक गेमिंग कर लेंगे। मिलेगा R Mali G615 MC6 GPU साथ LPDDR5X RAM, UFS 4.0 वाला स्टोरेज देखने को मिलेगा, रीड राइट की स्पीड ऑसम होने वाली है 13 5G band के साथ। और रही बात ऑन स्कोर की तो 13,35,000 के आसपास देखने को मिली, यानी कि भाई साहब आप गेमिंग वेमिंग ना जबरदस्त कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। माने कि ओवरऑल देखा जाए अभी तक तो जबरदस्त है, बट माइंड में सवाल आ रहा होगा उनके लिए जो रील और ये जो इमेज वीडियो रिकॉर्ड करते हैं क्रिएटर्स वालों के लिए, उनका सवाल है कि इमेज कैप्चर करेंगे, वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, सेल्फी लेंगे, कैसा होने वाला है। चलिए बात करते हैं कैमरा की। दोस्तों कैमरा की बात करें तो कैमरा लाजवाब है साहब, तीनों ही कैमरा जबरदस्त है, या इवन सेल्फी भी जबरदस्त है। कैमरा की बात करें तो पहला मिलेगा 50 megapixel main sensor OIS support के साथ सोनी का IMX906 sensor, वही 13 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens OmniVision OV13B sensor, वही 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस, सैमसंग का JN1 sensor जहां पे 4x optical zoom support करती है, जहां से 4K 30 FPS नहीं 60 FPS record support करेगी, वही 1080 240 रिकॉर्ड कर सकते हैं। कैमरा क्वालिटी बम्पर है, लाइक अ DSLR ऐसा बताया जा रहा है। रही बात आपके खूबसूरत चेहरे को कैप्चर रील्स बनाने के लिए 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया, जहां पर सैमसंग का S5KKD1 sensor use किया गया है। 4K 1080 30 record कर सकते हैं, क्वालिटी बम्पर होने वाली है। अब सवाल है कि सबको चलाने के लिए कितना में इसकी बैटरी मिलेगी। चलिए बात करते हैं बैटरी की। दोस्तों बैटरी की बात करें तो बताया गया है कि इस स्मार्टफोन को जान फूकने के लिए मिलेंगे पूरे 5000 mAh की बैटरी, 80 वाट की चार्जिंग सब देखने को मिल सकती है। चार्जर बॉक्स में डेफिनेटली मिलेगा, बैकअप शानदार निकाल देगा, डिपेंड करता है आपके ऊपर कैसे यूज करते हैं। अब बात करें इसके सेंसर सिक्योरिटी प्राइवेसी की। No doubt under display fingerprint sensor face unlock option definitely मिलेगा। सेंसर में सारे सेंसर मिलेंगे, एक्सेलेरोमीटर, जायरोस्कोप, प्रॉक्सिमिटी, फलाने चटर पुटर, NFC, IR blaster सब मिलेंगे। USB port, dual stereo speaker, sound quality जबरदस्त होने वाली है। बट अनफॉर्चुनेटली ना कोई 3.5 mm ऑडियो जैक, ना ही कोई कार्ड स्लॉट देखने को मिलने वाला है। अब बात करें इसके सॉफ्टवेयर की। दोस्तों सॉफ्टवेयर की बात करें तो मिलेगा लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 के ऊपर आउट ऑफ the box hyper OS मिलेगा। सस्ता आईफोन की कॉपी बोल सकते हैं, क्योंकि मैंने देखा भी है, हमारे आपके तरह जैसे व्यूअर हैं उन्होंने बताया भी है भाई साहब आईफोन की कॉपी की गई है, जबरदस्त है, अच्छा लगता है यूआई एक्सपीरियंस। रही बात अपडेट साइकिल की बात, तो बताया गया 3 साल एंड्रॉइड, 4 साल सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिल जाएंगे। अब बात करें इसके वेरिएंट्स की। दोस्तों वेरिएंट्स की बात करें सिर्फ दो ही वेरिएंट्स बताए गए हैं। इसका जो बेस वेरिएंट होगी वो होगी 8+256, 12+256। ऑप्शंस तो अच्छे हैं, जिसकी जैसी रिक्वायरमेंट वैसा सिलेक्शन, और ज्यादा सिलेक्शन भी नहीं कर सकते, दो ही ऑप्शंस हैं। बट सवाल है कि आज के विनर कौन है, पैसे कैसे कमाएंगे इस वीडियो के थ्रू, आगे भी जो वीडियो आएंगे, और हाँ प्राइस क्या हो सकती है सब बताएंगे। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपना एक टारगेट है 200 लाइक का, पहुंचाइए। शेयर कीजिए अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ, चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कीजिए, क्योंकि आपके लिए फ्री होती है, मुझे थोड़ी सी बेनिफिट मिल जाती है। खैर चलिए बात करते हैं प्राइस की। तो हाँ जी, प्राइस की बात करें, देखिए अभी प्राइस बताना जल्दबाजी है, मैं यहाँ आप पर छोड़ता हूं। आप बताइए ये इंडिया में गलती से भी लॉन्च हो गया, चांसेस तो बहुत ही कम है, लेकिन उम्मीद बनाया जा सकता है कि पता चल रहा है कि ये रीब्रांड हो गया, कोई कंपनी ब्रांड है, शायद रेडमी है जो लॉन्च कर सकती है। खैर आपके हिसाब से ये इंडिया में दिख गया ऐसा ही स्पेसिफिकेशन के साथ, तो आपके हिसाब से प्राइस क्या हो सकती है और कितने एक्साइटेड है Xiaomi 14T को लेकर, बताए कमेंट करके। कमेंट जरूर कीजिएगा, कमेंट करेंगे तो इन्हीं भाई की तरह आप भी जीत सकते हैं पैसे, जो कि सबके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए बताते हैं कि आज के विनर कौन है। हम नीचे देख सकते हैं, विनर का नाम है सिद्धांत मालविया। ये इन्होंने जीते हैं पूरे 500 रुपीस। तो सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेसन आपको भाई साहब, जीते हैं 500 रुपीस। कैसे क्लेम करना है, नीचे आप फ्लैश हो रहा होगा ईमेल आईडी, इसी में आपको अपना आधार कार्ड की स्कैन कॉपी सेंड करनी होगी, फ्रंट और बैक। साथ ही आपको नीचे यूपीआई आईडी मेंशन करना होगा जिसमें आप अमाउंट रिसीव करना चाहते हैं। 24 घंटे के अंदर ये वेरिफिकेशन होने के बाद आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। जैसे पैसे मिल जाते हैं उसके स्क्रीनशॉट लेकर आप अपने मेरे ट्विटर यानी कि ट्विटर पे एक्स पे जाके @technoanoop अपना स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। मतलब इन्फॉर्मेशन को ब्लर कर देना, जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी वो आप ब्लर कर सकते हैं। शेयर कर दीजिएगा, अच्छे अच्छे मैसेज दे दीजिएगा और आप भी जीत सकते हैं। आपकी तरह जैसे मैं कहता हूं कमेंट करते रहिए, कमेंट करेंगे चांसेस इंक्रीज होंगे पैसे कमाने के। इन्हीं भाई की तरह नेक्स्ट संडे को, मैंने मंडे टू सैटरडे, और हाँ संडे वाले वीडियो को भी यहाँ पर पिक किया जाता है कमेंट को, जो कि नेक्स्ट संडे वाले ही वीडियो में नाम अनाउंस होता है। लेकिन बता दो भाई, इसको क्लेम करने का लास्ट डेट है वेडनेसडे, बस संडे टू वेडनेसडे तक आप ये क्लेम कर सकते, उसके बाद क्लेम करेंगे कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहेगी मेरी। आप लेट करेंगे इसका क्लेम तो आपको पहले क्लेम करना होगा। तो आप भी कमेंट करिए, प्यार बरसाइए, आप भी जीत सकते हैं और 200 का टारगेट पहुंचा दीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।